नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि Supreme Court ने बड़ा फैसला सुनाया है election commission में अधिकारियों की नियुक्तियों को लेकर के। दरअसल चुनाव आयोग में शीर्ष नियुक्तियों पर Supreme Court ने बड़ा फैसला सुनाते हुए कहा कि मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति अब PM, chief justice of India और लोकसभा में नेता विपक्ष की कमेटी मिलकर करेगी। बता दें कि Supreme Court की पांच, अ, जजों की इस बेंच ने ये फैसला जो है वो पूरी तरीके से सर्वसम्मति से पास कर दिया है और कहा कि मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों का चुनाव तीन सदस्यीय समिति की सलाह पर राष्ट्रपति करेंगे। बता दें कि न्यायमूर्ति के एम जोसेफ की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने अपने फैसले में ये कहा है कि ये नियम तब तक जारी रहेगा जब तक संसद इन नियुक्तियों के लिए कानून नहीं बना देती। आपको बता दें कि पिछले सत्तर सालों से चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर के कोई भी कानून या फिर प्रावधान नहीं बनाया गया है। दरअसल प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में गठित एक कमेटी की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की जाती। अब जहां Supreme Court ने अपना यह बड़ा फैसला सुनाया है तो अब इसको लेकर के कुछ लोग अपनी आपत्ति भी जाहिर करते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि कहां Supreme Court कोलेजियम को लेकर के फैसला कर रही थी, कोलेजियम सिस्टम को लेकर के लगातार टकरार चल रहा था, लेकिन इस बीच जो है वो फैसला जो है ईसी को लेकर के आ जाता है कि, अ, CEC को लेकर के नियुक्तियां कैसे होगी और इस चीज को लेकर के लोग आपत्ति जताते हुए भी नजर आ रहे हैं। बता दें कि Supreme Court के ही वकील शशांक शेखर झा ने इस फैसले पर ऐतराज जताते हुए ट्वीट कर कहा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने एक आदेश पारित किया है कि election commission चुनने वाली नियुक्ति समिति में प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश शामिल होंगे। ये न्यायिक हस्तक्षेप की पूरी तरीके से अ, अवमानना है। इसी के साथ ही उनका कहना है कि ऐसा मत सोचिए कि भारत का संविधान इसकी अनुमति देता है या फिर इसकी इजाजत देगा। ऐस कुछ लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि ये जो फैसला Supreme Court के द्वारा दिया गया है वो संसद में पलट भी सकता है, क्योंकि फिलहाल इस चीज को लेकर के कोई कानून नहीं बना है। और आपको बता दें कि जहां कहा जा रहा है कि सदन में ये फैसला पलट सकता है और जिस तरीके से पिछले कई सालों से लगातार राष्ट्रपति के आदेश पर और राष्ट्रपति की सलाह पर ही election commission के आयुक्तों की नियुक्ति की जाती, तो ऐसे में Supreme Court का ये फैसला जो है वो कई लोगों के लिए आपत्ति भी बनी हुई है। लोग लगातार इस पर आपत्ति भी दर्ज कराते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि पिछले सुनवाई में Supreme Court ने CEC और ईसी की नियुक्ति प्रक्रिया पर सवाल उठाया था। कोर्ट ने मामले में केंद्र से जजों की अपॉइंटमेंट की फाइल मांगी थी। बता दें कि अदालत के आदेश के बाद केंद्र सरकार ने चुनाव आयुक्त अरुण गोयल के अपॉइंटमेंट की ओरिजिनल फ़ाइल Supreme Court को सौंपी थी। बता दें कि फ़ाइल देखने के बाद कोर्ट ने ये कहा कि चुनाव आयुक्त के अपॉइंटमेंट की फ़ाइल बिजली की तेज़ी से क्लियर की गई है। ये कैसा मूल्यांकन है? सवाल उनकी योग्यता पर नहीं है, हम अपॉइंटमेंट प्रोसेस पर सवाल उठा रहे हैं। बता दें, दरअसल उन्नीस बैच के आईएएस अरुण गोयल ने उद्योग संचित पद से 18 नवंबर को वीआरएस लिया था। इस पद से उन्हें 31 दिसंबर को रिटायर होना था, लेकिन गोयल को 19 नवंबर को चुनाव आयुक्त अपॉइंट कर दिया गया। वो मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार और चुनाव आयुक्त अनूप चंद्र पांडे के साथ निर्वाचन आयोग का हिस्सा रहेंगे। बता दें कि इसी नियुक्ति पर सीनियर एडवोकेट Prashant Bhushan ने एक याचिका दायर कर सवाल उठाए हैं। Supreme Court ने मंगलवार से इस मामले पर सुनवाई शुरू की है और गुरुवार को सुनवाई का तीसरा दिन था। बता दें कि कोर्ट सीईसी और ईसी की नियुक्ति की प्रक्रिया पर 23 अक्टूबर 2018 को दायर की गई एक याचिका पर सुनवाई कर रहा है। साथ ही याचिका में यह कहा गया था कि सीबीआई डायरेक्टर या फिर लोकपाल की तरह ही केंद्र एक तरफा चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करता है। इसी के साथ ही याचिका में नियुक्तियों के लिए कॉलेजियम सिस्टम की मांग भी की गई है। बता दें कि कोर्ट ने कॉलेजियम सिस्टम के तहत सीईसी और ईसी की नियुक्ति की प्रक्रिया पर 23 अक्टूबर 2018 को दायर एक याचिका पर सुनवाई करते हुए ये महत्वपूर्ण टिप्पणियाँ की। बता दें कि याचिका में यह भी कहा गया था कि सीबीआई डायरेक्टर या फिर लोकपाल की तरह ही केंद्र एकतरफा चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करता है। और मंगलवार को जस्टिस अजय रस्तोगी, अनिरुद्ध बोस, ऋषिकेश रॉय और सीटी रवि कुमार की बेंच इस मामले की सुनवाई कर रही थी। बता दें कि मंगलवार को ही Supreme Court ने देश के मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि सीईसी की नियुक्ति प्रक्रिया को लेकर सरकार को फटकार भी लगाई थी। बता दें कि कोर्ट ने यह कहा कि 1990 से 1996 के बीच सीईसी रहे टीएन शेषन के बाद किसी भी मुख्य चुनाव आयुक्त को अपने पूरे कार्यकाल का मौका नहीं मिला। क्या ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सरकार को सीईसी बनाए जाने वाले व्यक्ति के जन्म की तारीख पता होती है? वर्तमान सरकार के समय ही नहीं बल्कि यूपीए की सरकार के समय भी ऐसा ही होता आया है। बता दें कि Supreme Court ने टिप्पणी करते हुए दो महत्वपूर्ण टिप्पणियाँ करी। Supreme Court ने यह कहा कि जो सीईसी और ईसी का पद होता है उसमें सबसे काबिल व्यक्ति ही पहुँचे। इसी के साथ ही Supreme Court का जो अगली टिप्पणी थी वो ये भी था कि पिछले 70 सालों से इस चीज को लेकर के कोई प्रावधान या कोई कानून नहीं बना है, ऐसे में संसद में इसको लेकर के कानून पारित होना चाहिए और ये जो आ, CEC और ईसी को लेकर के नियुक्तियों की बात है वो तब तक के लिए है जब तक कि संसद में इसको लेकर के कोई कानून पास नहीं हो जाता। जो Supreme Court के द्वारा फैसला सुनाया गया है कि विपक्ष के नेता, प्रधानमंत्री, CJI द्वारा CEC और ईसी की नियुक्तियां की जाएगी, तो ये तभी तक के लिए बरकरार रहेगा। फिलहाल इस फैसले को लेकर के लोग आपत्ति जाहिर करते हुए नजर आ रहे हैं, Supreme Court पर भी सवाल उठा रहे हैं और लोगों का कहना है कि क्या भारत का संविधान इसकी अनुमति देगा? जिस तरीके से Supreme Court ने ये अपना बड़ा फैसला सुनाया है, तो क्या इसके फेवर में लोग आएंगे कि नहीं आएंगे? बता दें कि जहां, अ, साधारण लोग, आम जनता इसको लेकर के सवाल उठा रही है, तो वहीं Supreme Court के लॉयर शशांक शेखर झा ही Supreme Court के इस फैसले को लेकर के आपत्ति दर्ज कराते हुए नजर आ रहे हैं, सवाल उठाते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल पिछले कई सालों से अगर हम देखें तो ईसी और इसी के साथ ही CEC जो पद है उसमें अभी तक कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिन्होंने अपने कार्यकाल को पूरा किया हो। ऐसे में ये याचिका जो है वो दायर की गई है सीनियर एडवोकेट के द्वारा, Prashant Bhushan के द्वारा, और उन्होंने ये याचिका दायर करते ही सीधे तौर पर सवाल उठाया था कि आखिर कोई भी चुनाव आयुक्त इसको लेकर के अपना कार्यकाल पूरा क्यों नहीं करता। ये Prashant Bhushan का बड़ा सवाल था। ऐसे में Supreme Court का फैसला जो है वो तमाम लोगों के लिए सवालों के घेरे में ला करके खड़ा कर दिया है। लोग लगातार इस तरीके से सवाल पूछ रहे हैं कि जहां कॉलेजियम सिस्टम को लेकर के लगातार Supreme Court और सरकार के बीच में तकरार चल रही थी, लोग कॉलेजियम सिस्टम को लेकर के सवाल कर रहे थे और ये कह रहे थे कि, अ, कॉलेजियम सिस्टम को लेकर के Supreme Court का रुख क्लियर होना चाहिए, इसको लेकर के कोई फैसला आना चाहिए और एक जो पारदर्शिता है वो बरकरार रहनी चाहिए, अ, जो न्यायपालिका है उसमें। लेकिन अब ये जो फैसला आया है तो क्या चुनावी प्रक्रिया में ये पारदर्शिता बरकरार रहेगी या नहीं रहेगी, ये भी अपने आप में बड़ा सवाल है और इसको लेकर के अब सदन में आवाज उठनी तय है और इसको लेकर के कानून भी बनना तय है। ये भी लोगों का सवाल है, लोगों का कहना है कि इसको लेकर के कानून बनना चाहिए जिससे कि एक जो पारदर्शिता है, चाहे वो चुनावी प्रक्रिया हो या फिर न्यायपालिका हो, उसमें एक पारदर्शिता सिस्टम होना चाहिए ताकि जो पक्षपातपूर्ण तरीके के फैसले का आरोप लगाया जाता है वो ना लग सके। ये भी लोगों का सवाल है। इसी के साथ ही कॉलेजियम सिस्टम को लेकर के भी अपने आप में पिछले कई दिनों से सरकार और Supreme Court के बीच बहस छिड़ी हुई है। लोग इसको भी यही कह रहे हैं कि इसमें भी पारदर्शिता होनी चाहिए ताकि जो ये विपक्ष के नेताओं के द्वारा कहा जाता है कि वर्तमान सरकार के द्वारा सारी चीज़ कंट्रोल में रखी गई है, यहाँ तक कि न्यायपालिका को भी कंट्रोल में रखा गया है, तो इन चीज़ों में बदलाव हो सके और जो एक पारदर्शिता है वो बरकरार रह सके। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।